मुझे एक बात बताई इना कितना बढ़ा सयोग है रह्मान साब कि शिवलिंग के आकार का ही आपको वहाँ फाउंटन मिला है मतलब शिवलिंग के आकार का तरह तरह के आकार के पाउंटन जमने प्रिशू में देखे जब संसकृत के शलोक की आती है जब गंटी की आती है जब घंटी की आती है बाकी मैं आपको सच्चा एंब उसका नाम भी ग्यान वापी मज्शित बाद में रखा गिया बहुत बाद में उसको पहले उसको आलमगीरी मस्जित कहा जाता था मैं आपसे पुष्टियों ए आप जवाद देते हैं जी वो जो पूरा एरिया ने इसको आप पहरें मंदिर था वो मंदिर नहीं था वो दिने इलाही का मरकस था अकबर का बनवाया हुआ तो मंदिर तो कभी थी ही नहीं वो जो मंदिर जैसे आकार दिखते हैं इसको आप मंदिर समझ रहे हैं वो दिने इलाही का मरकस है अकबर का अगर आप हिस्ट्री पढ़ेंगे तो यही निकलेगा उधन अच्छा बिल्कुल और और फिर उसमें घंटियां यह त्रिशूल की अकबर ने सब बनवाये थे दिने इलाही का उसका मुई था है कि सारे धर्मों को मिला करके एक धर्म बनाए और उसके सब के धर्मों की उसने चेहन बनाए ते पार्थयादव इसका क्या जवाब अब मुझे ने पता है यह कौन सा इत्हास पढ़के आते हैं यह कहां से पढ़ा है ना तो कोई साक्ष है और ना इस प्रकार के कोई तत्थ है कौन सी पुस्तक है उसका भी रेफरेंस नहीं देते हैं मुझी बुर रह्मान साब मतलब केवल इतना है वो ज्यानवापी मस्ज़द थी है और आगे भी रहेगी हमारी जितनी भी पूरी रिसर्च टीम है हमारी मल्टी डिमेशनल रिसर्च होती है जोग्रफिकल हिस्टोरिकल और लीगल इससे हमारा के उनिक पात आपके रिसर्च जबरकार शिवलिंग केवल उसी की ही बात है और वही निकल के सामने आया है जानवापी जहां पर है जो वो प्लॉट नमबर 3190 नहीं बीच में से डाल के रिसर्च की यह भी बताते चलिए और बीच में बोलिए यह हिंदुस्तान है यहां पर फ्रीव प्रीडम और प्रीव को बताइए जो भी मजबर शावाप अडालक में इसे ही करते हैं क्या वो कौन सोर्स है सुनिया ना सरे के करके सुनिया ना अभी मेरे सोर्स के उपर ना सवाल था तो आप सोर्स मता के बताए ना जल्दी से बताइए एक दो तीन बड़ी चीज ने आपके रिसर्च पे आपके रिसर्च से केवल इतना इतना निकला है कि ज्यान वापी is the center of entire काशी क्षेत्र और वि शिवलिंग का स्थान है उसी को केंद्र बता रहे है ज्यान वापी में जो शिवलिंग है जो निकला है जो मेरे बड़े भाहिया विश्नु जी बता रहे थे वही है that is the center और वो इसको माले माले ना अभी एंक्यूबर है नहीं मांते में मांते कुछ नहीं हो और सबूत शिव महापुराणों चाय शिव महत्मों चाय रिगवेधों हर जगा काशी का महत्व हिंदू के लिए क्लिक क्या है यह इस पश्ट रूप से लिखा हुआ और इन सारी बातों का मैं आस्था पर नहीं जा रहे हैं कि हमाई लिए क्यों महत्पूर्ण है काशी का महत्व लोतिलिंग बनाया खुद बनाया सबसे पहला आदी विशेश्वर शिवलिंग था इसके बाद जब वहाँ पे 1669 में औरेंज जिव में तोड़ा उसके बाद क्या हुआ तोड़ने के बाद उसके लिए में तीन बहुत इंपॉर्टन डॉक्मेंट बताना चाहता हूँ एस एल्टरेकर की किताब है और जेम्स प्रिसेब की किताब है और जो वाटसन वहाँ के डियम के डिस्टिट में इस्टेट थे उनका 1809 का लिखा हुआ लेटर है ये तीनों यही कहते हैं कि जब वहाँ पे हिंदू का मंदिर तोड़ा गया उसके बाद भी हिंदू वहाँ प्लिंट पे पूजा काता है अंजना जी मैं एक बात कहना जाता हूँ ये वकील है ये सुप्रीम कोट को मानते हैं मैं भी सुप्रीम कोट को मानता हूँ 1997 4 SEC page 606 उसका पैरा वन पढ़ने है तीन जैजिस का जज्जमेंट है सुप्रीम कोट का आदी विशेश्वर का ओरिजिनल स्थान यही है ये सुप्रीम कोट अलड़ी अपने जज्जमेंट में लिख चुका है मंदिर तोड़ना हमें प्रूव नहीं कड़ना है यहाँ पर हमें यह बहुत इंपॉर्टन बात आपको सामने कहना चाहता हूँ अब सवाल यह बचता है कि आप जो इलीगल पोड़ेशन में घुसे हुए उसको हम कैसे रेस्टोर करें दीन मुहम्मद के केस में यह सारे लोग अब तो फिर 91 वर्षिप पैक्त आजाएगा उसका काट है मेरे पास पहली बात दीन मुहम्मद का जज्जमेंट है 1936 का जो 1942 में इलावाद हाई कोर्ट से भी अफर्म हुआ है उसमें 18 लोगों की गवाईया है और उसमें हिंदू पक्षकार नहीं था हिंदू पार्टी नहीं था वो बिटिस सरकार और मुस्लिम्स के बीच में हुआ था 18 लोगों की गवाईया एंजना जी जो चीक चीके कह रहे हैं कि हो 40 सारी जगा पे हिंदू कुजा पार्ट करते रहते थे बिटिस सरकार ने कहा है कि ये जगा वफ नहीं है और औरंजेब ने आम मंदिर तोड़के मजजित बनाई है तो ये जो दो important piece of evidence है इसी लिए दीन मुहमत केस में इलाबाद High Court नें की petition को reject किया